जय श्री राम भक्तों। भक्तों, इस मंत्र की शक्ति को खुद भगवान राम ने भी माना है। आप इसे केवल एक बार जप लें और जपते ही ये अपना प्रभाव शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि ये मंत्र नहीं महामंत्र है और ये महामंत्र है, इसीलिए प्रभु श्री राम ने इसकी शक्ति को माना है और इसके बारे में खुद राम ने बताया है कि ये परम शक्तिशाली महामंत्र है। भक्तों, आप सभी जानते हैं कि महादेव जी राम नाम का जप करते हैं और राम ये कहते हैं, सभी अयोध्या वासियों को भगवान राम ने हाथ जोड़कर ये गुप्त बात बताई है। राम जी कहते हैं कि शंकर जी के भजन बिना, यानी शंकर जी के नाम जप किए बिना कोई भी मनुष्य मेरी भक्ति नहीं पा सकता। जो शंकर जी से विमुख होकर मेरी भक्ति चाहता है वह मनुष्य मंद बुद्धि वाला अज्ञानी ही है। जो शिव का पूजन ध्यान करता है वह मुझे त्याग देता है अथवा मेरी पूजा आदि करता हुआ शिव का त्याग करता है, वह मूर्ख घोर कल्पों तक घोर नरक में ही वास करता है। तो भक्तों, थोड़ा सा ध्यान से समझें इस बात को। एक तरफ तो ये कहा जाता है कि एक ही भगवान की पूजा करो, एक ही का नाम जपो। अब राम जी कहते हैं कि शिव के बिना मेरी पूजा अधूरी है और शिव की पूजा के बिना राम की अधूरी है, तो फिर किस तरह से हम एक भगवान की पूजा करें? तो आखिर जो महादेव जी कौन से राम नाम का जप करते हैं? भक्तों, महादेव जी उस राम नाम का जप करते हैं जो सभी के अंदर है, जो महादेव जी के अंदर भी है, जो राम के अंदर भी है और जो हम सब के अंदर भी है। तो वो कौन सा मंत्र है जो हम सब के अंदर है? हम सब के अंदर एक ही मंत्र है और वो मंत्र स्वयं भगवान ने हमें दिया है। यानी कि जो हमारी श्वास है, श्वास रूपी मंत्र, इसे महामंत्र कहो आप, क्योंकि इससे बड़ा कोई मंत्र नहीं है। अब आप उस श्वास को राम का नाम दे दो, कृष्ण का नाम दे दो, शिव का दे दो, सोहं का दे दो, लेकिन मेन होता है कि आप श्वास का ध्यान करें, श्वास का जप करें। तो ये जो श्वास रूपी मंत्र है ना, इसी को भगवान राम भी जपते हैं, इसी को शंकर जी भी जपते हैं, इसी को बाकी के सारे भगवान भी जपते हैं। ये सभी के अंदर है। शिव जी ध्यान में बैठे हुए इसी मंत्र का जप करते हैं। अब उसको राम नाम के द्वारा, आपका विश्वास राम पे है तो राम के द्वारा जप लो, कृष्ण के ऊपर है तो कृष्ण के द्वारा जप लो। सोहंग मंत्र इसलिए कहा जाता है भक्तों, कि जो हमारी सांसें हैं इनमें प्राकृतिक आवाज़ आती है, सो के ऊपर जब लेते हैं और छोड़ते हैं जब हंग की, क्योंकि जो प्राकृतिक चीज़ होती है वो जल्दी पकड़ में आती है और वो जल्दी अंदर लय हो जाती है। बाकी मेन तो श्वास है, क्योंकि वो जो नाम है जिसका शिव जी ध्यान करते हैं, राम जी करते हैं, वो नाम हमारी श्वासों में है और उसको जानने का तरीका भी श्वासों से ही मिलेगा। यानी कि जब आप श्वासों का ध्यान करेंगे, भजन करेंगे, जप करेंगे, तो आप उस नाम को जान लेंगे जो हमारी श्वासों में छिपा हुआ है। जिस तरह से दूध के अंदर मक्खन छिपा होता है ना, उसी तरह से हमारी श्वासों के अंदर वो आदि नाम सार नाम छिपा हुआ है, जिस नाम को भगवान शिव जानते हैं, जिसको राम जानते हैं, जिसको सभी संत ऋषि महात्मा जानते हैं, वो नाम सबकी श्वासों में है। तो आपको उस नाम को जानने के लिए अपनी श्वासों का मंथन कीजिए, यानी कि जप कीजिए, ध्यान कीजिए, आती जाती श्वासों को आप देखिए, उनका ध्यान कीजिए। चाहे आप सोहंग मंत्र के द्वारा करेंगे तो वो थोड़ा सा जल्दी लाभ मिलेगा, नहीं तो जिसके ऊपर आपका विश्वास है उसी को करो। इस मंत्र की शक्ति को भगवान स्वयं राम ने जाना है और राम ने स्वयं बताया है कि इस मंत्र को, क्योंकि भक्तों स्पष्ट नहीं कहा जाता, ज्ञान को नंगा नहीं किया जाता। राम जी ने इशारा कर दिया कि शिव के भजन बिना मेरी भक्ति अधूरी और मेरे बिना शिव की अधूरी। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसको दोनों जपते हैं? दोनों अपने श्वास रूपी मंत्र का ही जप करते हैं जो सभी के अंदर है, और उस एक के लिए ही इशारा किया जाता है, और सबके अंदर वो एक ही चीज़ है जो कि श्वास है। मरने के ऊपर ये श्वास हमसे छीन ली जाती है और पैदा होते ही भगवान हमें ये श्वास रूपी महामंत्र देते हैं। तो आप अपनी श्वासों का ध्यान करें। जप शुरू करते ही ये असर करता है। पहली बार जैसे आप अपनी एक श्वास को ऊपर लेंगे और छोड़ोगे और आपने उस श्वास को देख लिया तो समझ लो आपको 7 करोड़ फल मिल गया एक ही श्वास का। नानक जी कहते गिनती 7 करोड़ होंदी सांस जो एक बार आए जाए। वाणी से जो बोलकर आप जप करते हो उसकी बजाय प्राण जप यानी कि श्वासों के जप का 7 करोड़ गुना अधिक लाभ मिलता है। ये हो अपने आप ही रहा है, लेकिन जब तक आप ध्यान नहीं करोगे ये माना नहीं जाता। तो आप अपनी श्वासों का ध्यान करें और अपने जीवन की सभी समस्याएं दूर करें। जो व्यक्ति प्राण जप करता है उसके पास मृत्यु तक नहीं फटकती, यमराज भी उससे डरते हैं और वो अपनी हर मनोकामना इसी जन्म में पूरी कर लेता है। ईश्वर को वो पा लेता है, आत्मज्ञान उसे हो जाता है, सत्यशास्त्रों को ज्ञान उसे हो जाता है। क्योंकि भक्तों इस सोहंग मंत्र यानी कि जो श्वास रूपी मंत्र है उसके लिए ये कहा गया है कि नाम लिया तिन सब लिया, सकल वेद का भेद, और बिना नाम नरके पड़ा चाहे पढ़ लो चारों वेद। अगर आपने उस नाम को नहीं जाना जो हमारे श्वासों में है, तो उसके बिना चाहे आप चारों वेद पढ़ लो तो आप नरक में ही हो। लेकिन अगर नाम को जान लिया तो वेद शास्त्र पढ़ने की फिर जरूरत नहीं है, उन वेदों का ज्ञान आपको अपने आप ही हो जाएगा। तो भक्तों, बाकी अर्जी हमारी है और मर्जी आपकी है। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम भक्तों।